साथियों नमस्कार, मैं राम प्रताप सिंह कुशवाहा। हमारे चैनल Gyan And knowledge के प्रोग्राम मंथन में आप सबका अभिनंदन है, स्वागत है, welcome है। आज बहुत अच्छी विवेचन है। वास्तव में आज पूरी दुनिया का ध्यान दुनिया की सबसे प्राचीन राजधानी अयोध्या के ऊपर है और वो भी प्रभु श्री राम जी के ऊपर। तो फिर आखिर भाई हम भी तो कुछ चिंतन मनन करें। अब हमारे पास कोई राष्ट्रीय चैनल या कोई बड़े ब्लॉगर वाली व्यवस्थाएं तो नहीं हैं, हम तो सीधे सच्चा अपना विवरण देते हैं और जो यथार्थ होता है और यथार्थ विषय को ही लेके हम चलते हैं, और लेकिन होता बिल्कुल अलग है। हम कोई रटी रटाई इबारत या रटी रटाई कोई प्रसंगों का वर्णन नहीं करते, हमारा प्रसंग बिल्कुल अनूठा होता है और जिसको कहा जाए कि देदीप्यमान होता है। देखिए, अयोध्या जी के विषय में और श्री राम जन्मभूमि और प्रभु राम जी के प्रसंग में तो सभी बड़े बड़े राष्ट्रीय चैनल, विदेशी चैनल सब लगे हुए हैं समीक्षा करने में और सब आपको बिल्कुल ताज़ी ताज़ी रिपोर्ट, लाइव रिपोर्ट दे रहे हैं। हम तो वो बताएंगे कि वास्तव में क्या राम जी के जो विभिन्न जो सहयोगी रहे हैं, क्या वो आज इस कलयुग में भी प्रासंगिक हैं? क्या वो भी चमत्कार दिखा रहे हैं? क्या उनका चमत्कार अभी भी चल रहा है इस कलयुग में भी? तो आइए जरा उसी को समझते हैं। और आज बहुत ही महत्वपूर्ण प्रसंग है। देखिए, पुण्य राम जन्मभूमि में पवन पुत्र संकट मोचन श्री हनुमान जी महाराज विराजमान हो गए हैं, श्री गरुड़ जी साहब विराजमान हो गए हैं, हाथी घोड़े बड़े बड़े जो है सब विराजमान हो रहे हैं, जो भी शुभ प्रतीक चिन्ह हैं वो सब विराजमान हो रहे हैं और उन्हीं के साथ पक्षियों के श्री जटायु पक्षीराज जी भी विराजमान हो गए हैं। उनकी मूर्ति बहुत विशाल और बड़ी अद्भुत कुबेर टीला जो है अयोध्या की फेमस जगह, वहाँ पर स्थापित हो रही है। माननीय प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी साहब जब 22 तारीख को 22 January 2024 को प्रभु राम जी जी का विराजमान की जो प्रक्रिया होगी उसमें शामिल होंगे और विराजमान कराएंगे प्रभु को। देखिए, यजमान कोई और हैं, कई जगह के विवाद चल रहे हैं, विवाद चल रहे हैं और ये विवाद आध्यात्मिक रूप से पूज्य श्री शंकराचार्य जी तक समाहित हो गए हैं इस विवादों में। ऐसा होना नहीं चाहिए। प्रभु श्री राम जी की स्थापना तो विवाद रहित ही होना चाहिए, लेकिन फिर भी श्री रामचरितमानस और रामायण से शिक्षा लेना ही चाहिए कि राज सिंहासन जब प्रभु जी को मिलने वाला था दशरथ जी के समय समयकाल में, तब भी कितना बड़ा विवाद हुआ था। तो वो तो उनकी विवाद की राशि ही है और जब जब वो विराजमान होंगे तो इस तरह के सांसारिक विवाद चलते ही रहेंगे।
अगर ये संसारिक विवाद नहीं चलेंगे इस मृत्यु लोक में तो फिर क्या स्वर्ग लोक में चलेंगे? ये मृत्यु लोक है ही इसी बात के लिए कि यहाँ विवाद, जब कोई अच्छा काम होगा तो कोई ना कोई दूसरी विचारधारा जरूर खड़ी हो जाएगी। जैसे कुछ हमारे राजनीतिक पार्टियों के विपक्षी गणमान्य लोग कह रहे हैं, हम बुलावे के बाद भी नहीं जाएँगे। अरे मत आओ, नहीं आओगे तो अच्छी बात, आओगे तो और भी अच्छी बात है। नहीं आओ, नहीं आओगे तो इसका मतलब निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोह कपट छल छिद्र न भावा। प्रभु ने कहा है आप हमारे सामने तभी आ सकते हो जब आपका मन निर्मल हो और किसी तरह का कपट आप में ना हो। इसका मतलब आप में कपट है, तभी प्रभु आपको दूर हाशिए पे किए दे रहे हैं। देखिए, श्री रामचरितमानस को तो कई लोग आजकल जो है बीच चौराहे में आरोपित कर ही रहे हैं। चलिए गीता जी की बात मान लीजिए, पावन गीता जी का संदेश मान लीजिए, वो तो प्रभु जी का संदेश है, उसमें तो कोई प्रश्न चिन्ह नहीं है। उसमें भी कहा है उन्होंने कि हे मानो, तुम तो निमित्त मात्र हो, जो कुछ कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं। आखिर भाई ये बताओ कि 1528 से आज तक जो इस प्रसंग में लीलाएँ हो रही हैं वो क्या जनसाधारण साधारण कोई करा रहा है? अरे वो ईश्वरी शक्ति के द्वारा हो रही हैं। वो जिनको निमित्त बनाया होगा वो कार्य उन्हीं से होगा पूरा, कोई दूसरा नहीं कर सकता, दूसरा कर ही नहीं सकता, हाँ, संभव ही नहीं है। यही गीता जी कहती है, यही रामचरितमानस कहती है, और यही यथार्थ और सत्य है। बेफालतू के विवाद ना करो। निमंत्रण मिल रहा है, वो प्रभु का निमंत्रण है, शामिल हो। हाँ, इतना बड़ा बताइए, हम तो अफसोस कर रहे हैं कि हम पहुंच नहीं पा रहे हैं और आप लोगों को निमंत्रण मिल रहा है तो आप लोग नहीं पहुंच रहे हो। खैर, आज जो प्रसंग होगा वो श्री जटायु जी के पर पर होगा और बहुत ही गरिमापूर्ण विवेचन होगा, जरूर सुनिएगा पूरा। प्रभु राम जी की सबसे बड़ी खूबी क्या है? आज प्रसंग ये है। सबसे बड़ी खूबी यह है कि प्रभु स्वयं भी कर्मवादी हैं और कर्मवाद को ही वो प्रश्रय देते हैं और कर्म ही उनके पास प्रधानता है और कर्म को उन्होंने इतना बड़ा सम्मान दिया है कि दुनिया में आज तक किसी प्राणी को उतना बड़ा सम्मान नहीं मिला। आदमी की तो औकात ही क्या है, जितना बड़ा सम्मान पक्षीराज श्री जटायु जी को मिला। किस लिए? उनके कर्म के ऊपर, उनके कार्य के ऊपर, उनके समर्पण के ऊपर, उनके राष्ट्र प्रेम के ऊपर, उनके महिला सशक्तिकरण के महान कार्य के ऊपर वो पुरस्कार प्रभु श्री राम जी ने इस दुनिया में सबसे पहले अगर पुरस्कार की पद्धति पड़ी है तो प्रभु श्री राम जी ने पक्षीराज जटायु जी को दिया है। और उनके स्थापना यद्यपि कर्नाटक में तो बना ही है दिव्य मंदिर जटायु जी का, लेकिन अयोध्या जी में उनका स्थापना होना, उनकी मूर्ति लगना एक अद्भुत काम है। और वास्तव में सरकार जो भी कि सरकार के प्रतिनिधि या ट्रस्ट हैं, वो अच्छा कार्य कर रहे हैं और सराहनीय कार्य कर रहे हैं। वास्तव में प्रभु श्री राम जी ने जटायु जी को प्रतितुल्य सम्मान दिया। पूज्य दशरथ जी की अंतिम क्रिया व अंत्येष्ट में शामिल नहीं हुए थे प्रभु, लेकिन श्री जटायु जी के जब महान कार्य को उन्होंने पाया तो उन्होंने प्रति समान उनको सम्मान दिया और पूर्ण उनकी विधि विधान के साथ अंत्येष्ट की और क्या किया, अपना स्वरूप प्रदान करके मोक्ष गति प्रदान की जो किसी को भी प्राप्त नहीं हुई है। देखिए, मैं हमेशा इस बात को कहता आया हूं कि अंग्रेजों ने 250 साल भारत में शासन नहीं किया। भारत की संस्कृति को, भारत की गुणवत्ता को, हमारी संस्कृति की चोरी की है उन्होंने, भरसक चोरी की है। इसका सबसे बड़ा प्रमाण यह है कि कोहिनूर हीरा भारत का अभी भी उनके आधिपत्य में है। इससे ज़्यादा और प्रमाण दुनिया को क्या आवश्यकता है। देखिए, विक्टोरिया क्रॉस दुनिया का सबसे बड़ा पुरस्कार था, वीरता के लिए दिया जाता है और भारत में परमवीर चक्र स्वतंत्र भारत में। इसके पहले विक्टोरिया क्रॉस दिया जाता था भारतीय सैनिकों को भी, जो ब्रिटिश एंग्लो इंडियन सेना में शामिल हुआ करते थे। इस विक्टोरिया क्रॉस की प्रक्रिया के बारे में काफ़ी कुछ जानकारी हमको इसलिए है कि हमारे पूज्य पितामह श्री आधार सिंह जूदेव कुशवाहा का नाम विक्टोरिया क्रॉस के लिए उस समय की ब्रिटिश सरकार के द्वारा भेजा गया था, लेकिन कालांतर में उनका देहावसान हो जाने के कारण वह प्राप्त नहीं हो पाया। वो वास्तव में वीरता अदम्य साहस के लिए प्रदान किया जाता था और अभी भी प्रदान किया जाता है, लेकिन उसका प्रेरणा, उसकी मोटिवेशंस हमारे जटायुराज पक्षीराज से ही उन्हें प्राप्त हुई थी, वो भी रामचरित मानस से। देखिए, श्री रामचरित मानस जी हमारे सामने हैं और विशेषकर मान्यवर श्री स्वामी साहब जरूर देख लें कि अगर ऐसा किसी ग्रंथ में, दुनिया के किसी ग्रंथ में लिखा हो तो फिर आप इसकी खूब बुराई करिए, लेकिन आपको पूरी दुनिया के किसी ग्रंथ में नहीं मिलेगा। देखिए क्या लिखा है तुलसीदास जी ने, सीते पुत्र करस जन त्रासा, करिहूँ जातु थान कर नासा। धावा क्रोधवंत खगज कैसे, छूटे ही पब पर्वत कहूँ जैसे। सीता जी को इतना अभय दान दिया था उन्होंने। आज सड़क पे घटनाएं घटती रहती हैं और हमारे वीर युवक किनारा कर लेते हैं। उस टाइम भी किनारा कर लिया था। किसने? सुग्रीव जी ने। सुग्रीव जी देखते रह गए सुग्रीव जी की सेना कि रावण दसकंधर लेके जा रहा है सीता जी का अपहरण करते हुए। तो क्या सिर्फ़ देखकर विचार करते रहे सुग्रीव जी? और जटायु जी ने क्या किया? अरे वही किया जो परमवीर चक्र विजेता करते हैं। हाँ छक्के छुड़ा दिए दसकंधर रावण के। रावण भाग खड़ा हुआ। फिर देखिए कैसी गति मिली, कैसी गति मिली पक्षीराज जटायु जी को। अविरल भगत मांग वर गीद गयऊ हरिधाम, तही की क्रिया जथोचित निज कर कीन्ही राम। चैलेंज है अगर एक दोहा कोई लिख लो जो आरो कर लगाते हो ना श्री रामचरितमानस में। एक दोहा लिख लें, इसमें भी बहुत बड़ी वैज्ञानिकता छिपी हुई है, वो भी रहस्य कभी आपको बताएँगे। एक एक चौपाई और एक एक दोहे में इतना बड़ा मैथमेटिक्स है कि आप पूरी दुनिया सरप्राइज़ कर जाएगी इस श्री रामचरितमानस के इस महान ज्ञान को जिस दिन जान लेगी। तो श्री जटायु जी को हरिधाम भेजा, जिस जन्म जन्म मुनि जतन कराही, अंत राम कही आवत नहीं। एक नाम नहीं ले पाता है आदमी, राम नाम नहीं ले पाता है। भगवान ने स्वयं अपने हाथों से उनका तर्पण कर दिया। इससे बड़ी गति और दुनिया में किसी को आज तक मिली नहीं किसी प्राणी को। इन्हीं प्रसंगों के चलते हुए मेरे पूज्य बाबा जी ने मुझे जानकारी दी थी बचपन में कि अंग्रेज़ों ने ये प्रेरणा और ये मोटिवेशन पुरस्कार देने का हम भारतीयों से सीखा है और श्री रामचरितमानस से ही सीखा है, क्योंकि रामचरितमानस में ही सबसे बड़ा दृष्टांत आता है और इसी से उन्होंने प्रेरणा ली। मैं पहले भी आपसे बता चुका हूँ कि अंग्रेज़ों ने, अंग्रेज़ों की एक विशेष विंग जहाँ पर थी जो भारतीयों के पांडुलिपि, भारतीय शास्त्र, भारतीय वेद, इन सब का वो गहन अध्ययन करते थे और अच्छी अच्छी पुस्तकें और ग्रंथों को वो यहाँ से उठा ले जाते थे चोरी से। विक्टोरिया क्रॉस जो है जनवरी माह में अठारह सौ छप्पन में ये स्टार्ट हुआ, वही जनवरी माह, संभवतः कहिए 22 जनवरी ही हो जब विक्टोरिया क्रॉस पहला दिया गया, क्वीन विक्टोरिया ने दिया था। तो उससे पहले जब तक भाई सत्रह सौ पच्चीस में जॉर्ज पंचम, जॉर्ज पंचम भी हुए थे वहाँ पर इंग्लैंड में, और उन्होंने रसा के साथ एक बहुत बड़ा युद्ध जीता था, लेकिन तब किसी सैनिक को वीरता का पुरस्कार नहीं दिया गया, तब उनके पास इस बात का ज्ञान ही नहीं किया था। जब हम भारतीयों के संपर्क में आए तब इस गुणवत्ता को वो जान पाए कि वीर सैनिकों को पुरस्कार भी दिए जाते हैं, जो प्रभु श्री राम जी ने इस दुनिया में सबसे पहला पुरस्कार दिया है पक्षीराज जटायु जी को। बताइए, वो जटायु जी पक्षीराज जो मांसाहारी का सेवन करते हैं, और कितने निरी हम लोग दृष्टि से उनको देखते हैं, उनको उन्होंने हृदय से लगाया, अपने आंसुओं से उनको सींचा, उनके घावों की मल्लम पट्टी की और अपना स्वरूप प्रदान किया। अब स्पष्ट हो गया कि प्रभु राम जी कर्म प्रधानता को प्रमुखता देते थे और जटायु जी का जो कर्म, रे रे दुष्ट ठाण किन होही, निर्भस चलस न जान ही मोही, आवत देख कृतांत समाना, फिर दस कंधर कर अनुमाना। दस कंधर जिसका पूरे दुनिया में अखंड एक तरह से आतंक चल रहा था, वो भी घबरा गया जब गीधराज जटायु जी ने उसके ऊपर बलिष्ठ आक्रमण किया माता सीता जी को बताने, बचाने के लिए। ये है रामायण श्री रामचरितमानस। मान्यवर स्वामी जी और गृहमंत्री बिहार साहब, ये ज्ञान किसी भी ग्रंथ में पूरी दुनिया को अगर आप दिखा दो तो हम आपकी बिल्कुल निंदा ना करेंगे। हम तो वैसे ही आपको बहुत सब बात देते हैं, क्योंकि ग्रंथ में कहा गया है, निंद, कबीरदास जी कह गए, निंदक नेरे राखिए घर में कुटी छवाए। श्री रामचरित मानस को वास्तव में आप पूरी दुनिया का सबसे बड़ा ग्रंथ बनवा के मानेंगे। आज की तारीख में भी स्वामी जी हमने आपका एक वीडियो देखा था और खूब आप जो है प्रलाप किया है आपने श्री रामचरित मानस पे। आप करिए, आप वास्तव में भाई देखिए, फ़िल्म में दो ही लोग होते हैं, एक नायक एक खलनायक। हम तो नहीं कहेंगे कि आप खलनायक हैं क्योंकि हम आपको सम्मान देते हैं, लेकिन आप कुछ ना कुछ तो हैं। अब आप खुद अपना भाई अपना निर्णय स्वयं लीजिए, आप मान्यवर हो। अच्छा, ये तो विषय अलग हटके हो गया और खैर थोड़ा बहुत सांसारिक चर्चा भी होना चाहिए, तभी जो है सब वास्तव में यथार्थ रूप चित्रण होता है। लेकिन एक हमारी ट्रस्ट श्री जो है राम राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र श्री चंपत राय साहब और श्री नृपेंद्र मिश्र साहब जो अध्यक्ष और सचिव साहब हैं, इनसे हमारा निवेदन है और माननीय मुख्यमंत्री जी और प्रधानमंत्री साहब से भी निवेदन है, अगर कोई मेरा वीडियो उन तक पहुंचा दे कि पांच सम, पाँच राजगद्दी समारोह के मुख्य स्थान पर डाली जाएँ, जिसमें 1528 से और आज की तारीख तक जो भी राम सेवा में दिवंगत हुए हैं। अब मैं सबके नाम नहीं लगूँगा क्योंकि कम से कम हजारों की लिस्ट है, लेकिन उसमें सबसे पहले एक नाम जरूर लूँगा, महिला रानी सशक्तिकरण हंसवर स्टेट की श्री जय कुंवर, श्रीमती जय कुंवर साहब। वो अकेली महिला हैं जो इस पूरे अभियान में वीर गति को प्राप्त हुई। वो वास्तव में सबसे पहली सम्मान होने के, उनके जो भी परिवार की इकाई हो, जो भी परिवार का वंश हो, उनको जरूर सादर आमंत्रित करना चाहिए।
और जो ढाई ढाई सौ गाँव आसपास के लोग हैं, उनमें से भी किसी एक को सम्मानित आपको करना ही चाहिए। और पाँच राजगद्दी डलवाना चाहिए समारोह में, जिनमें विभिन्न फूलों के द्वारा जैसे होता है उस तरह से। और वो फिर मैं तो कह रहा हूँ कि भगवान के जो विशेष गर्भगृह बन रहा है, वहाँ पर उनको स्थापित कराया जाए, जिसमें वो दिवंगत आत्माएँ, क्योंकि हम आत्मा अजर अमर है, हम लोग तो मानते हैं, तो वो आत्माएँ आएँगी ना समारोह को देखने। और चौरासी सेकंड के शुभ मुहूर्त में चौरासी महानुभावों के द्वारा और जो है वो वृक्ष लगवाए जाएँ, दिव्य वृक्ष। एक तो काम ये हो गया। दूसरे जो हमारे पूज्य श्री शंकराचार्य जी वगैरह नाराज हैं, उनको, उनके संबंध में कोई अपना एक प्रतिनिधि ट्रस्ट वाले भेजकर थोड़ा अनुनय विनय भी करें, क्योंकि प्रबल भक्त के पाले पड़कर ईश्वर को सिद्धांत बदलते देखा है। वो संत हैं, उनका असम्मान नहीं होना चाहिए, इसके परिणाम दूरगामी होंगे। क्योंकि आज की तारीख में वो आपके अतिथि होंगे, आपने उनको निमंत्रण भेजा है, वो भी साधारण निमंत्रण भेजा है, आपका कोई प्रतिनिधि उनको निमंत्रण देने नहीं गया। ये भाई, ये तो बात गलत है, आपको सम्मान सहित देना चाहिए। आप एक पूर्व प्रधानमंत्री जी को तीन आदमी आपके जा रहे हैं निमंत्रण कार्ड देने, अच्छा, और फिर आप दो तीन महानुभाव जो पुराने हैं उनको आप मना कर रहे हो कि ना आए। ये बताओ क्या अस्पताल में उनकी जान बच सकती है? कोई बचा है बगैर जाए हुए? अरे उनकी अगर इच्छा है तो उनको आने दीजिए ना समारोह में। माननीय श्री आडवाणी साहब, श्री मुरली मनोहर जोशी साहब को आने दीजिए, आप रोकने वाले कौन होते हैं? आप तो भगवान से भी बड़े हो गए। अरे भगवान हो सकता है अभी उनको दस साल रखे, हो सकता है दस मिनट हम और आप ना रहें, हम बोल रहे हैं कि बोलते बोलते ही चले जाएँ। भाई चंपत राय साहब, ये तो अच्छी बात नहीं लगी आपकी कि आपने मना कर दिया, और भारतीय संविधान के भी प्रतिकूल है ये। हाँ, तो इस पर विचार करिए, आप मंथन करिए, विचार करिए, मंथन करिए, अहंकार त्याग दीजिए 22 तारीख तक। अहंकार दोनों तरफ नहीं होना चाहिए कहीं भी। अगर कोई विपक्ष का भी नेता है, थोड़ा सम्मान चाहता है तो उसको भी सादर आमंत्रित करिए। और क्या, समारोह को बहुत ही बहुत नम्रता और विनम्रता से, विनम्रता हनुमान जी से सीखिए। अब उनसे ज़्यादा बड़ा कौन है? हनुमानगढ़ी चले जाइए, थोड़ा दर्शन कर लीजिए, सीढ़ियाँ चढ़ेंगे आप तो अहंकार दूर हो जाएगा। हाँ, ये बात आपसे कहने की किसी की हिम्मत नहीं है, लेकिन मैं उस भगवान के जो पूज्य पंडाल जन्मस्थली है वहाँ पर ढाई दिन मैंने ड्यूटी दी है। आप नहीं घुस पाए होंगे उस पंडाल में मान्यवर, कोई भी नहीं घुस पाया होगा। मैं उस पंडाल में भगवान के बिल्कुल सामीप्य जाके बैठा हूँ, इसलिए आपको अधिकृत रूप से मैं ये कह रहा हूँ कि ये मेरे ये काम करवाइए, पाँच चेयर राजगद्दी डलवाइए, चौरासी वृक्ष लगवाइए, और रघुपति रीत सदा चल आई इस विचारधारा को दूर मत करिए।
आपने दूर कर दिया है हाशिए पे, इसके बहुत दूरगामी परिणाम होंगे। मान्यवर, ये अगर विचारधारा, अगर इनका मनोबल नहीं रहा इस देश में तो फिर आप ये समझिए कि दूसरी विचारधारा ही बढ़ेगी। इस विचारधारा को आपको रघुपति रीत सदा चलाई, क्योंकि राम जी के पहले भी विचारधारा थी, उसी विचारधारा को ज़िंदा रखने के लिए प्रभु ने जन्म लिया है, जिसमें गाय, संत, ये सब आपको क्या उपदेश दें, आप बहुत ज्ञानी हैं, लेकिन फिर भी बोलना हमारा फ़र्ज़ है, बताना हमारा फ़र्ज़ है। मैं भी सीनियर नागरिक हूँ, इसलिए मैं बता रहा हूँ। और भाई ये गुण हमको दे दिया है ब्लॉग बनाने का, तो इसलिए भी मैं आपको बताए दे रहा हूँ। जनसाधारण जनता तो सुनेगी ही हमको। भाई देखिए जनता साहब, मान्यवर जनता साहब, अगर हमको सुने तो इन मान महान भावों के पास तक हमारा ब्लॉग जरूर पहुंचा दें। हम ज़्यादा टेक्निकल नॉलेज नहीं रखते, बस इतनी कर पाते हैं, ये वीडियो बना पाते हैं और यूट्यूब में डाल देते हैं भाई। अब देखिए भाई, चैनल के होने के नाते मैं सबसे निवेदन कर रहा हूँ कि हमारा चैनल भी सब्सक्राइब कर लें, मिलने जुलने वालों को भेजें। अभी अयोध्या हम भ्रमण भी करेंगे और वहाँ के श्री दशरथ महल साहब के जो महंत साहब हैं, देवेंद्राचार्य साहब, उनसे भी वार्ता कराएंगे आपकी। और उदासीन आश्रम के श्री भरतदास साहब जी हैं, महान ज्ञानी, उनसे भी आपकी वार्ता कराएंगे, आशीर्वाद दिलवाएंगे। और भी प्रबुद्ध जन हैं, उनसे भी वार्ता करेंगे। और अयोध्या भ्रमण के हम आपको साकार चित्रण भी भेजेंगे वास्तव में। तो आप हमारे चैनल से सब्सक्राइब कर लीजिए, बटन दबा दीजिए, नोटिफिकेशन तुरंत पहुंचे, नई नई जानकारी हम देंगे। भारत सरकार ने बहुत अच्छा काम कराया कि जटायु जी को वहाँ पर स्थापित कराया। जटायु जी ही वास्तव में हमारे देश की संस्कृति है, संस्कृति है, और उनको अजर अमर प्रभु राम जी के साथ समाहित होकर उनका अखंड नाद होना चाहिए पूरे विश्व में। और देखिए, श्री राम जी के भक्तों में, मतलब कार सेवकों में मनुष्य शामिल नहीं है, जीव जंतु भी शामिल हैं। और पक्षीराज जटायु साहब का तो हमने आपको बता ही दिया। देखिए, इस कलयुग में अभी कालांतर में, क्योंकि मैं तो फैजाबाद रहा हूँ, फैजाबाद कचहरी में भी मैंने ड्यूटी दी है, चर्चाएं सुनी हैं। कौन सी चर्चा? एक फरवरी 1986 को जो चमत्कार हुआ था, श्री जिला जज साहब थे श्री कृष्ण मोहन पांडे साहब, और वो निर्णय करने जा रहे थे किसका? राम जन्मभूमि जी के ताला खोलने का। वहाँ भी गौरक्षा पीठ गोरखपुर के महंत श्री अवैधनाथ साहब मौजूद थे उस दिन। और सबसे बड़ा चमत्कार कौन कर रहा था कि पूज जज साहब पांडे साहब जब अपने घर से चले तो विशेष सिक्योरिटी के साथ चले थे, और उनकी छत पर एक काले जो है महान मानव बंदर साहब वानर जी मौजूद थे। वो तो श्री हनुमान जी के ही प्रतिरूपक थे। हाँ, वो मौजूद थे। और वो जब कोर्ट पहुंचे तो वो कोर्ट की मेज पे पहुंच गए।
हाँ, और जब तक निर्णय नहीं हुआ तब तक वो वहीं मौजूद रहे। ये सब क्या है? ये सब प्रभु राम जी की लीला है, यही साक्षात हैं। रामचरितमानस में कहा, प्रभु ने कहा है, हम निर्गुण और सगुण दोनों रूप में हैं। हम निर्गुण भी हैं, ऐसा मत समझिए। जो निर्गुण विचारधारा चल रही है ना देश में, हम उसके भी हैं और हम सगुण के भी हैं। सगुण से हम ज़्यादा खुश हैं। हाँ, ये कहा था भाई, रामचरितमानस कहती है इस बात को। तो आप अपने आसपास देखे रहना कि किसी भी रूप में वो उनके गण आ सकते हैं। श्री हनुमान जी तो आते ही रहते हैं, वो तो राजा हैं अयोध्या के। चलिए साहब, जय हो श्री राम लला जी की और जय हो श्री हनुमान लला जी की। अयोध्या में जो भी भक्त पहुँचे वो श्री राम लला जी की ही की ही जय जयकार बोलें और श्री हनुमान जी की। चलिए साहब, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिंद।